तो ये है हमारा भाई HyperOS का ZK Edition 5.5 और इस बार रियली में स्मूथनेस के ऊपर काम किया गया है, लेकिन वो स्मूथनेस आपको पाने के लिए कुछ छोटा मोटा काम करना पड़ेगा, तब जाके आपको यहाँ पे बेटर फील होने वाला है। तो क्या कुछ कैसे देखने को मिलता है, स्मूथनेस को इंप्रूव करने के लिए आपको क्या करना है, वो सारी जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ, ताकि आप सब कुछ है जो देख पाओ और डिसाइड कर पाओ और उसके बाद इसका बेनिफिट ले पाओ। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं और अच्छा लगता है तो बस आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, यार लाइक कर देना और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब, ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग अपडेट आपको मिलते रहे। कंट्रोल सेंटर में काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे इंप्रूवमेंट किया गया है, जो कि आपको पसंद आने वाला है। जहाँ पे आप देख पाओगे कंट्रोल सेंटर के अंदर मैं एक्स्ट्रा है जो यहाँ पे ऑप्शन यूज कर रहा हूँ, जैसे कि वाईफाई, नेटवर्क, ब्लूटूथ और हॉटस्पॉट। इसे आप चाहो तो बढ़ा भी सकते हो। यहाँ पे जो कस्टमाइजेशन का बटन मिलता है, इस पर लॉन्ग प्रेस एंड होल्ड करना है। यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपको ऑप्शन मिलते हैं टाइल्स के, जहाँ पे आप बढ़ा सकते हो, नंबर सिक्स तक ये दिए गए हैं। उसके बाद किस पे क्या क्या आपको आइकन रखने हैं वो सारे ऑप्शन आपके सामने आ जाते हैं, तो वो चीज़ आप कस्टमाइज कर सकते हो। और फाइनल एक लास्ट आपको बटन देखने को मिलता है, इसकी हेल्प से आप चीज़ें कर सकते हो, या सिंपल अपने ई को इस तरीके से एक बार रीस्टार्ट कर सकते हो, इसका शॉर्टकट आपको मिल जाता है। जैसे आपका यहाँ पे ई एक बार रीस्टार्ट हो जाएगा, आपको जो भी आपने चेंज किया ना उसके अनुसार चेंज देखने को मिलेगा कंट्रोल सेंटर के अंदर, जो कि आप यहाँ पे देख पाओगे। तो देख सकते हो यहाँ पे जैसे अप्लाई हुआ आपको हल्का सा लैग देखने को मिला होगा। ये बस एक बार होगा जब भी आप है जो चेंज करोगे। तो यहाँ पे बदलाव आ चुका है, अब यहाँ पे कोई भी आपको लैग वगैरह देखने को नहीं मिलेगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। और स्मूथनेस रियली में यहाँ पे आपको इंप्रूव देखने को मिल जाता है, जो कि मुझे यार काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे पसंद आया है और आपको भी पसंद आएगा। साथ साथ यहाँ पे अनलॉकिंग एनिमेशन भी आप देख पाओगे काफ़ी बेहतरीन है, बट ये आपको बाय डिफॉल्ट नहीं मिलता, तो ये आपको एक्टिवेट करना पड़ेगा। कैसे है वो मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। कंट्रोल सेंटर I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कैसे क्या करना है क्या नहीं करना। एडिट पे आके आप यहाँ पे जो एक्स्ट्रा है जो रिफ्रेश का है ना सिस्टम, यहाँ पे देख सकते हो, इसे आप ऐड कर लेना, जो कि आपको बॉटम पे देखने को मिलेगा। उसके बाद आप अपनी चीज़ें अपने हिसाब से जो हैंडल कर पाओगे। वापस हम आते हैं अपने सेटिंग के अंदर, तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है जो कि हमारा हाइपर जेड के है। इस पर अगर आप लॉन्ग प्रेस एंड होल्ड करते हो तो इसका यूआई कुछ इस तरीके से चेंज होता है, जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। और ये है हमारा 5.5, आपका भाई 6.2 आ चुका है, 3 आएगा। तो हाँ वो अलग वर्जन है और ये अलग वर्जन है, क्योंकि वो 2.0 पॉइंट आपका है जो 2 पे रन कर रहा था और ये हमारा 2.0.5 जो कि चाइना बेस है उस पर रन कर रहा है। पहले वाला जो 6.1 और 2 है वो हमारा ग्लोबल है और ये हमारा चाइना है, इसलिए 5.1 इसका अलग टैग देखने को मिलता है, जिसमें थ्री मंथ का सिक्योरिटी पैच आपको देखने को मिलता है। कर्नल वगैरह डिफॉल्ट ही है और साथ साथ मैंने यहाँ पे कोई रूट वगैरह नहीं किया है, आप चाहो तो रूट कर सकते हो क्योंकि उसके ऑप्शंस वगैरह आपको यहाँ पे मिलते हैं। सेटिंग में भी स्मूथनेस काफ़ी सही देखने को मिलता है। इसके कस्टमाइजेशन की बात करें तो यहाँ पे कस्टमाइजेशन आपको ओवरऑल सही और सेम देखने को मिलता है, जैसे कि आपने पिछले वाले जेट के वगैरह में देखा है, तो वो सारे कस्टमाइजेशन और फीचर्स यहाँ पे भी आपको यहाँ पे अनलॉक मिल जाते हैं। तो ये चीज़ आप यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हो, कंट्रोल कर सकते हो, जो कि अच्छी बात है। बाकी यहाँ पे फोर्स 120 का है, नेविगेशन पिल वगैरह का है। उसके बाद यहाँ पे आपको इनेबल मल्टी लैंग्वेज देखने को मिल जाता है, स्पूफ के कई सारे ऑप्शन आपको मिलते हैं और ये सारे वर्किंग रहते हैं, चाहे वो गेमिंग का हो या फोटो का हो या फिर आपका है जो पिक्सल एक्सेल वाला स्पूफ वगैरह हो, ये सारी चीज़ आपके यहाँ पे काम करते हैं। कुछ यहाँ पे सिस्टम डिफ़ॉल्ट आपको सेटिंग मिल जाते हैं, जो कि एक जगह कलेक्ट कर दिया गया है और कोई बात नहीं है। बाकी यहाँ पे आपको वही सारे कस्टमाइजेशन देखने को मिलते हैं, लैंग्वेज सपोर्ट देखने को मिल जाता है, मल्टी वगैरह जो कि आप यूज कर पाओगे, और सर्कल टू सर्च वगैरह भी यहाँ पे दिया गया है। अभी मैं जो लॉन्चर यहाँ पे यूज कर रहा हूँ ये डिफरेंट है, अगर आपको स्मूथनेस चाहिए तो ये लॉन्चर आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। और लॉन्चर के कस्टमाइजेशन क्या क्या है तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है इस तरीके से आईफोन वाला स्टाइल है, यहाँ पे आपको सेंटर करने का ऑप्शन मिल जाता है, रिसेंट को हाइड करने का, ओल्ड एंड्रॉयड वर्जन यूज करने का यहाँ पे मिलता है, विजेट्स का आईफोन अनलॉकिंग एनिमेशन मिल जाता है, यहाँ पे अलग अलग ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं। आइकन के ऊपर आते हो तो यहाँ पे ज़्यादा कुछ कस्टमाइज नहीं किया गया है, बाकी सर्च और प्रोवाइडर वगैरह है। और यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी स्मूथ यहाँ पे काम कर रहा है, कोई भी लैग स्टटर देखने को नहीं मिलता और ये आपको यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सही लगने वाला है। लेकिन इसे आपको क्या करना है, डाउनलोड करना पड़ेगा, जिसका लिंक आपको मेरे टेलीग्राम पे मिल जाएगा। सिंपली डाउनलोड करके इस तरीके से आपको अपने लॉन्चर को अपडेट कर लेना है। जैसे आप अपडेट करोगे आपको नया सेटिंग देखने को मिलेगा और आप अपने हिसाब से इस लॉन्चर को कस्टमाइज कर पाओगे। लेकिन अगर हम बात करें सिस्टम डिफॉल्ट आखिर हमें कौन सा लॉन्चर देखने को मिलता है तो वो मैं आपको दिखाता हूँ। पहले मुझे इसे अनइंस्टॉल करना पड़ेगा, तो सिंपल आना पड़ेगा हमें सिक्योरिटी के ऊपर, मैनेज ऐप के ऊपर, यहाँ पे शो ऑल System Apps, उसके बाद यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा लॉन्चर। यहाँ पे लॉन्चर पे आएंगे, अनइंस्टॉल कर देंगे। जैसे अनइंस्टॉल करेंगे इसके साथ सिस्टम डिफॉल्ट वाला लॉन्चर एक्टिवेट हो जाएगा, जो कि बहुत ज़्यादा कस्टमाइजेशन आपको प्रोवाइड करता है और उसके वजह से आपको यहाँ पे क्या है थोड़े बहुत स्टटर लैग देखने को मिलते हैं। तो डिसाइड आपको करना है कि आपको एक्स्ट्रा कस्टमाइजेशन के बाद स्टटर चाहिए या फिर लो कस्टमाइजेशन और स्मूथनेस चाहिए, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अब देखो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट सेटिंग अनलॉक हो जाता है, जहाँ पे आपको नेविगेशन बार का ऑप्शन मिल जाता है, बटन वगैरह है, सर्कल टू सर्च तो नहीं, हाँ प्रीवियस ऐप मिलता है। और यहाँ पे आपको बॉटम पे सर्कल टू सर्च रखना है या नहीं, disable wallpaper zoom effect, restart का, यहाँ पे आपको स्टाइल स्टॉक, हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल देखने को मिल जाता है। इसके बाद बैक की ओर आते हैं तो यहाँ पे आपको एडवांस, फोर्स, इनहेंस, आईफोन वाला एनिमेशंस वगैरह। आइकन के अंदर आते हैं तो ये डॉग का कस्टमाइजेशन जो कि पिछले वाले लॉन्चर में हमारा नहीं था, ये भी यहाँ पे आपका अनलॉक हो जाता है। इसके बाद यहाँ पे अनलॉकिंग के दो तीन स्टाइल दिए गए हैं। उसके बाद यहाँ पे वही सारे बेसिक से ऑप्शन है जो देखने को मिल जाते हैं। तो ये लॉन्चर जो कि डिफॉल्ट आता है इसके साथ आप यूज करो, अगर आप यूजफुल रहते हो तो आपको लगता है यहाँ चलो काम चल जाएगा तो ठीक है। अदरवाइज जो मैंने लॉन्चर आपको दिया ये हमारे मेंटेनर ने ही प्रोवाइड किया है, मैं अलग से नहीं दे रहा हूँ, मेंटेनर ने दिया है, मैं आपको बस शेयर कर रहा हूँ। तो इसे आप अपडेट कर लेना, आपको जो सेटिंग दिखाया है वो आ जाएगा और आपके फ़ोन के अंदर स्मूथनेस भी है जो इंक्रीज हो जाएगा। कैमरा वगैरह हमारे यहाँ पे काम करता है, कोई दिक्कत नहीं आती है, तो कैमरा भी आप आसानी से यूज़ कर पाओगे, इससे रिलेटेड दिक्कत की बात नहीं आने वाली। कंट्रोल सेंटर वगैरह में कोई बदलाव नहीं आता, ये ऐसा ही रहेगा। अब रही बात यहाँ पे परफॉर्मेंस टेस्ट रिजल्ट क्या आता है तो वो हम देख लेते हैं। सिस्टम डिफॉल्ट आपको इतने ही एप्लीकेशन देखने को मिलेंगे, आप अपने नीड के हिसाब से डाल सकते हो। अनदर यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है वीडियोस वगैरह जो कि मैंने इंपोर्ट किया, बट आप चाहो तो सेट कर सकते हो। यहाँ पे बात करें अनटू स्कोर की तो देख सकते हो यहाँ पे ओवरऑल काफ़ी अच्छा खासा देखने को मिलता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। सीपीयू टोटल भी काफ़ी सही है, बट गेमिंग प्रोफाइल आप ऑन करते हो तो ऐसा ही रिजल्ट आएगा। और अभी के टाइम पे गर्मी बहुत ज़्यादा है तो अगर आपका फ़ोन वार्म होता है, हीट होता है तो थ्रोटल भी करेगा, बट आप कोशिश करोगे पंखा वंखा कूलर वगैरह चला के आप गेमिंग वगैरह करो तो आपको थ्रोटल देखने को नहीं मिलेगा। अनटू स्कोर के अलावा गीकबेंच काफ़ी अच्छा खासा रहता है तो इसमें कोई दिक्कत नहीं आती। एल वन का सपोर्ट आपको मिल जाता है, फोटो स्टोरेज और बाकी गेमिंग वगैरह के सेटिंग तो मिलते हैं तो ये अनलॉक आपको मिलता है।
डिवाइस अनलॉक का यहाँ पे स्पूफ ऐड किया गया है ताकि आपको लॉक शो करे उन एप्लीकेशन पे जो कि थोड़ा दिक्कत करते हैं बूट अनलॉक होने के बाद, तो ये आप यूज कर पाओगे। और पिछला जो 6.2 था उसमें भी ये चीज़ ऐड करी गई थी, तो ये अच्छा लगा था मुझे। साथ साथ यहाँ पे डिवाइस आपका सर्टिफाइड रहता है, बट वही है कि आपका स्ट्रॉन्ग वाला फेल रहेगा, लेकिन इन दोनों की वजह से आपका बैंकिंग ऐप वगैरह मोस्टली काम करते हैं सारे, तो दिक्कत नहीं आती, तो टेंशन मत लेना। अनदर गेमिंग के अंदर एक्स्ट्रा सेटिंग, क्योंकि इसका सेटिंग दिया गया है तो अल्ट्रा एक्सट्रीम आपको मिल जाता है। कैमरा अगर मैंने नाइट में चेक किया था काम कर रहा है, दिन में भी चेक किया कोई दिक्कत नहीं आई। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि भाई ये आर डब्ल्यू है या फिर अदर है, तो आप देख सकते हो यहाँ पे आर डब्ल्यू आपको देखने को मिलता है डेटा वगैरह, तो ये चीज़ भी आपका क्लियर हो जाती है। यहाँ पे जो गैलरी दिया गया है ना वो आपको लेटेस्ट वाला मिल जाता है, जो कि अभी लेटेस्ट ग्लोबल इंडिया में चल रहा है। तो यहाँ पे आपको ए आई एडिटिंग के अंदर भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, और साथ ही साथ यहाँ पे आपको देखने को मिलता है अगर आप फोटो एडिट करते हो तो ब्यूटीफाई का, रिफ्लेक्शन वगैरह का, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाता है। तो गैलरी यहाँ पे अप टू डेट है, जो कि मुझे अच्छा लगा कि चलो लेटेस्ट वाला यूज किया गया, हमें ज़्यादा माथा पेची करनी नहीं पड़ेगी। वहीं पे बैटरी ड्रॉप की बात करें तो यहाँ पे 78 के बाद मॉर्निंग में आता है 76, जहाँ पे आप देख पाओगे 2% का बैटरी ड्रॉप है, यानी 7 आवर्स 51 मिनट, यानी कह सकते हैं 8 आवर्स तक मैंने स्टैंड बाई पे रखा है। तो बैटरी ड्रॉप इस बार बेटर लगा है। सर्कल टू सर्च हमारा काम करता है, कोई दिक्कत नहीं आती। कैमरा वगैरह हमारा वर्किंग है। कैलेंडर भी यहाँ पे लेटेस्ट है, जहाँ पे ये कार्ड वाला फीचर्स आ जाता है, जो कि मुझे अच्छा लगा है। और इनकॉग्निटो यानी प्राइवेट जगहों पे भी आप फोटो वगैरह क्लिक कर सकते हो, स्क्रीनशॉट वगैरह ले सकते हो, तो ये भी यहाँ पे अनलॉक आपको है जो मिल जाता है। तो ओवरऑल यहाँ पे रोम मुझे रियल में पहले वाले अपडेट जो कि 6.1, 6.2 आए हैं उनसे तो बेटर लगा है, और स्मूथनेस भी इंक्रीज है, बैटरी भी इंक्रीज है, और परफॉर्मेंस तो आपको यहाँ पे शुरू से अच्छा मिलता हुआ आता ही है। और एक्स्ट्रा में यहाँ पे एक्स्ट्रा कंट्रोल सेंटर वगैरह भी मिलता है, और एक्स्ट्रा लॉन्चर भी दिया गया है, जिसे आप अपने फ़ोन का स्मूथनेस को आपको इंप्रूव करना है या फिर जो जी वगैरह है वो यूज करना है, वो भी आपको कंट्रोल मिल जाता है। रही बात डालना कैसे, तो ये एक हाइब्रिड रोम है, आप इसे पी सी फ्लैश करो या टी डब्ल्यू आर पी से, मर्जी आपकी रहेगी। मैं इंस्टॉलेशन गाइड लास्ट में ऐड कर दूंगा, जो भी मेथड आपको अच्छा लगे उसके हिसाब से आप यहाँ पे इसे इंस्टॉल कर लेना। और हाँ, ये मेरे तरफ से रिकमेंडेड है क्योंकि इस बार थोड़ा बेटर मुझे फील हुआ है 6 पॉइंट वाले सीरीज के कंपैरिजन में। तो आपका क्या है ओपिनियन बताना, और हाँ शेयर जरूर करना, लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय। हाइब्रिड रोम को फ्लैश करने के दो तरीके होते हैं, या तो टी डब्ल्यू आर पी मेथड या फिर पी सी मेथड। तो यहाँ पे पहले टी डब्ल्यू आर पी देखेंगे फिर पी सी। सबसे पहले फ़ोन को ऑफ करना है, पावर बटन एंड वॉल्यूम आपको लॉन्ग प्रेस करना है, जिससे आपके फ़ोन का रिकवरी ओपन हो जाएगा। जो भी रिकमेंडेड रिकवरी रहेगा उसी का यूज करना है। उसके बाद आपको अपने फ़ोन के अंदर जो रोम है उसे ब्राउज करना है, सेलेक्ट करके स्वाइप कर देना है। मे भी कुछ रोम में है जो परमिशन मांगता है कि आपको रूट करना है या नहीं, कर्नल फ्लैश करना है या नहीं, तो अगर आता है तो वॉल्यूम अप डाउन का और पावर बटन का यूज करते हुए आप अपना कमांड रन करवा सकते हो और फ्लैश करवा सकते हो, अदरवाइज सिंपली फ्लैश हो जाएगा। अगर फ्लैशिंग के टाइम में कोई भी एरर आता है तो आप सिंपल रिबूट टू रिकवरी करके रोम को रीफ्लैश करो, और ऐसे सिचुएशन में सम टाइम आपका जो टी डब्ल्यू आर पी या ऑरेंज फॉक्स है वो रिप्लेस हो जाएगा किसी और रिकवरी के साथ, तो उसी रिकवरी का यूज करते हुए आप रोम को फिर से रिफ्लैश कर देना। ध्यान रखना कि आपका रोम सक्सेसफुली फ्लैश होना चाहिए, चाहे वो रिकमेंडेड रिकवरी हो या जो रिप्लेस हुआ है उसके हेल्प से हो। जब कंप्लीट फ्लैश होता है तब एक बार रिबूट टू रिकवरी कर लेना और फाइनल फॉर्मेट कर देना। फॉर्मेट करने के बाद जैसे आप रिबूट करोगे कुछ ही मिनट में आपका फ़ोन ऑन हो जाएगा, आप सेटअप करके यूज कर पाओगे। ये था हमारा टी डब्ल्यू आर पी मेथड। अब बात करते हैं पीसी मेथड की। तो उसके लिए फिर से आपको अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करना है, power button and volume down को लॉन्ग प्रेस एंड होल्ड करना है, जिससे आपका फ़ोन फास्टबूट लोगो शो करेगा। अब पीसी पे आना है, जो भी आपका हाइब्रिड रोम है उसे आपको अनजिप कर लेना है। अनजिप करने के बाद उसमें मे बी कई बार आपको इंस्टॉलर फाइल एक देखने को मिलेगा, कई बार चार पाँच देखने को मिलेगा। तो अपने हिसाब से इंस्टॉलर फाइल को पिक कर लेना और पिक करने के बाद जैसे ही आप इंस्टॉलर को रन करते हो तो कोई सिंपल रोम रहता है तो वो इजीली फ्लैश होने लग जाता है, कोई दिक्कत नहीं करता। लेकिन कोई भी ऐसा एडवांस रोम रहता है तो उसमें आपको पूछता है कि आपको रोम को डिवाइस को रूट करना है या नहीं। तो उसके अनुसार ऑप्शन आते हैं, जैसे कि यहाँ पे है वन और टू, तो आप अपने नीड के हिसाब से पिक कर सकते हो। अगर आपको रूट करना है तो वन क्लिक करके इंटर कर दो, अगर आपको नहीं करना है तो टू क्लिक करके इंटर कर दो। जैसे कि मैंने वन किया, तो अब यहाँ पे पूछ रहा है कि आपको क्या से रूट करना है, मैजिक्स या के एस यू नेक्स्ट या फिर के एस यू। तो ए बी सी का ऑप्शन है, अपने हिसाब से आप पिक कर सकते हो। मैं यहाँ पे एग्जांपल के रूप में कोई एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ और जैसे ही नेक्स्ट करूँगा उसके बाद आप देखोगे फ्लैश होने लग गया और फिर से पूछ रहा है कि आपको स्टॉक कर्नल डालना है या फिर कस्टम डालना है। तो आप अपने नीड के हिसाब से फिर से यहाँ पे डी और ई में से कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे एक सेलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे कि ई। अब यहाँ पे कस्टम में दो है, एक आई एस है, एक आर के है। तो उसके अनुसार आप एफ जी जो भी चाहो, मैं यहाँ पे एग्जाम्पल में क्लिक कर देता हूँ। जैसे क्लिक करूंगा अब यहाँ पे कोई भी ऑप्शन नहीं है, अब ये फ्लैश करना चालू कर देगा। तो ये जो फ्लैश चालू हो रहा है ना, ये नॉर्मल रोम में ऐसे ही फ्लैश होने लग जाता है विदाउट कुछ पूछे हुए। तो जब तक ये फ्लैश होता है आपको वेट करना है, बैठ जाना है। उसका लास्ट में मे भी आपसे पूछेगा कि इंटरनल फॉर्मेट करना है या नहीं, तो यस कर देना और इंटर कर देना, क्योंकि ये कंपलसरी होता है। जैसे आपका इंटरनल फॉर्मेट होगा आपका कमांड विंडो क्लोज हो जाएगा, फ़ोन ऑफ होके ऑन होगा और कुछ ही मिनट में आपको बूट एनिमेशन लोगो वगैरह देखने को मिलेगा और आप सेटअप करके यूज कर पाओगे। बिल्कुल ही सिंपल सा तरीका है, बस फॉलो करते जाना है। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, सब कुछ समझ में आ गया होगा। तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।